नमस्कार मित्रों, आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu और वंश बेस्टीज में स्वागत है। आज का साप्ताहिक राशिफल यानी कि 21 जून से लेकर 27 जून का साप्ताहिक राशिफल। राशिफल चंद्रमा के गोचर पर आधारित होता है। इस सप्ताह चंद्रमा तुला, वृश्चिक और धनु राशि में रहेंगे। इस सप्ताह सोमवार 21 तारीख को निर्जला एकादशी है। 22 तारीख मंगलवार को प्रदोष व्रत है। 24 तारीख वीरवार को ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा है। 25 तारीख शुक्रवार को आषाढ़ मास प्रारंभ हो रहा है। तो आइए शुरू करते हैं साप्ताहिक राशिफल। मेष राशि, व्यापारिक वर्ग को लाभ, नौकरी वालों को थोड़ी सी परेशानी आ सकती है। धन सुचारू रूप से आता रहेगा। परिवार व पत्नी पर ध्यान दें, कुछ अनबन होने की संभावना बन रही है। स्वास्थ्य पर ध्यान दें, नाक व गले की समस्या। महा उपाय में हनुमान बाहुक का पाठ करें। वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों का करियर और व्यवसाय में मेहनत ज़्यादा होगी। अधिकारियों से संभल कर रहें। कर्जा लेने की संभावना बन रही है। परिवार का ध्यान रखें, अनबन की संभावना है। स्वास्थ्य की दृष्टि से सर्दी, गले, बुखार की परेशानी आ सकती है। महा उपाय में जल में मिश्री डालकर नहाएं और दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों का कैरियर और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं। व्यापार में थोड़ा ध्यान रखना होगा। धन का योग अच्छा बन रहा है। शेयर मार्केट से भी लाभ बन रहा है। ये सप्ताह परिवार का ध्यान रखें। बीमारी पर पैसा खर्च होने का योग बन रहा है। नए रिश्तों की शुरुआत होगी। संतान का ध्यान रखें। महा उपाय में हरी मूंग की दाल का दान करें। कर्क राशि, कर्क राशि वालों का कैरियर और व्यवसाय में तरक्की के अच्छे योग बन रहे हैं। अधिकारी वर्ग प्रसन्न रहेगा। धन की कमी नहीं रहेगी। घर और गाड़ी खरीदने का भी योग बन रहा है। पारिवारिक जीवन खुशहाल रहेगा। प्रेमी प्रेमिका का अच्छा योग चल रहा है। विवाह की दृष्टि से ये सप्ताह अच्छा है। स्वास्थ्य की दृष्टि से भी ये सप्ताह अच्छा है। महा उपाय में शिव चालीसा पढ़ें और किसी एक ब्राह्मण को भोजन कराएं। सिंह राशि, सिंह राशि वालों के कैरियर और व्यवसाय की दृष्टि से यह सप्ताह अच्छा है। यात्रा व विदेश योग बन रहा है। कोई पुराना कर्जा वापस मिलने का योग बन रहा है। पैतृक संपत्ति से भी लाभ मिलेगा। पारिवारिक जीवन खुशहाल होगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से पिता का ध्यान रखें। पिता को घुटनों के दर्द की संभावना बन रही है। महा उपाय में आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करें। कन्या राशि, कन्या राशि वालों के कैरियर और व्यवसाय में तरक्की है। घर में शुभ कार्य होने के संकेत मिल रहे हैं। पारिवारिक जीवन में माता-पिता का पूर्ण सहयोग मिलेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से यह सप्ताह आपके लिए अच्छा है। महा उपाय में सिद्ध कुंजिका का स्रोत या कनक धारा स्रोत का पाठ करें। तुला राशि, तुला राशि वालों का कैरियर और व्यवसाय में तरक्की, धन लाभ, घर में कोई शुभ समाचार आने की योग बन रहे हैं। पारिवारिक जीवन खुशहाल रहेगा, धन की स्थिति अच्छी रहेगी, पति पत्नी के रिश्ते अच्छे रहेंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से यह सप्ताह अच्छा रहेगा। महा उपाय में दुर्गा स्तुति का पाठ आपके लिए लाभप्रद है। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए कैरियर और व्यवसाय में फोकस करेंगे तभी लाभ मिलेगा। धन के मामले में खर्चों के बढ़ने की संभावना है। परिवार में किसी तीसरे की वजह से परेशानी आ सकती है। स्वास्थ्य की दृष्टि से पंजों का दर्द या पंजे में चोट लगने की संभावना है। महा उपाय में हनुमान चालीसा और बजरंग बाण का पाठ करें। धनु राशि। धनु राशि वालों का कैरियर व व्यवसाय में मिला जुला असर मिलेगा। ध्यान रखें, किसी और की बातों में आकर अपना नुकसान ना कर लें। धन की स्थिति अच्छी रहेगी। स्वास्थ्य की दृष्टि से घुटनों व पाचन तंत्र की परेशानी आ सकती है। महा उपाय में विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। मकर राशि। मकर राशि वालों का कैरियर और व्यवसाय में लाभ होगा। रुके हुए कार्य बनेंगे। धन आसानी से आता रहेगा। पारिवारिक जीवन खुशहाल रहेगा। माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। पति पत्नी व प्रेमी प्रेमिका के रिश्ते मधुर रहेंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से कोई पुरानी समस्या से छुटकारा मिलेगा। महा उपाय में शनि मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रोम स शनिश्चराय नमः मंत्र का सूर्यास्त के बाद एक माला जाप करें। कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के कैरियर और व्यवसाय में लाभ, धन लाभ और प्रमोशन के चांस बन रहे हैं। नए कार्यों के संकेत मिल रहे हैं। पारिवारिक जीवन खुशहाल रहेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से घुटनों, बालों व नाखून की समस्या हो सकती है। महा उपाय में शनि चालीसा का पाठ करें। मीन राशि। मीन राशि वालों के कैरियर और व्यवसाय में तरक्की के संकेत हैं। रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे। धन के मामलों में आप भाग्यशाली हैं। विदेश से लाभ है। पारिवारिक जीवन खुशहाल रहेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से ये सप्ताह अच्छा रहेगा। बस आपको अपने पाचन तंत्र का ध्यान रखना है। महा उपाय में महामृत्युंजय मंत्र का पाठ करें। तो मित्रों, यह था इस सप्ताह का राशिफल। धर्म और संस्कृति से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Astrofriend Anshu और वंशंस बेस्टीज। दोनों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक करें। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।
त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम्।